कैसे है दोस्तों, मैं हूं chandresh ठाकुर और आप देख रहे हैं हमारी अपनी यूट्यूब चैनल chandresh T. तो ये हमारा वीकली सीरीज़ का वीडियो है। जैसे कि हर वीक में एक वीडियो लेकर आता हूँ और ट्राई करता हूँ कि Nifty और BankNifty के चार्ट पर जो कुछ भी अभी चल रहा है और उसके साथ ही साथ में कुछ स्टॉक स्पेसिफिक चार्ट पे जो मूवमेंट आ रही है उसके बारे में मोटा मोटी जो है डिस्कस आपके साथ जो है मैं कर पाऊँ। तो अभी जो है हम देख रहे हैं कि लास्ट वीक में जो दो वीक में Nifty जो था करेक्शन में था, BankNifty उसको सपोर्ट नहीं कर रहा था। और लास्ट वीडियो में जो मेरी बात हुई लास्ट वीक में मैंने आपको साफ बताया था कि आने वाला वीक है उसमें BankNifty जो है फुल्ली पार्टिसिपेट करेगा करेक्शन में, और उसकी करेक्शन को पार्टिसिपेट किया। और जिस जैसे ही BankNifty ने उसको सपोर्ट करना चालू किया करेक्शन को, तुरंत हमने देखा कि बहुत ही ज़्यादा जो है नीचे की साइड डाउनफॉल करेक्शन आई है। और उसको हम अभी ट्राई करेंगे एनालाइज करने का चार्ट के ऊपर कि चार्ट के ऊपर क्या एग्जैक्ट मूवमेंट आ रहा है और क्या उसमें जो है घटना घटित हो रही है। तो दोस्तों सबसे बड़े टाइम फ्रेम से चालू करते हैं, मंथली टाइम फ्रेम, वहाँ से हम एनालाइज करना चालू करेंगे तो क्या है रफली मोटा मोटी आइडिया जो है हमको मिलेगा। तो यहाँ पर जो है फोर्थ वेव का डीप लगा था मार्च 2020 में, एग्जैक्ट हमारी सिस्टम ये दिखा रही है, मंथली टाइम फ्रेम का डीप लगा था यहाँ से। और उसके बाद में अगर हम गिने तो यहाँ से मैं फिबोनाची रिट्रेसमेंट एक बार डालना चाहूँगा। तो ये जो है अपना लास्ट डीप उसने लगाया था यहाँ पर अप्रॉक्स अप्रॉक्स अक्टूबर 2021 को, उस वक्त पे यहाँ पर जो है उसको 14,200 के आसपास का करेक्शन कर लेना चाहिए था, और अगर वो कर लेता तो बहुत ही अच्छा होता, ठीक है। बट उसने नहीं किया है तो अभी देखते हैं। तो जो वेव फाइव है अपना मंथली टाइम फ्रेम का, उसमें भी पांच छोटी छोटी इम्पल्स वेव रहेंगी, ठीक है। तो वो कैसे रहेंगी, तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, एक दो, ये तीसरी वेव है फिफ्थ वेव की। और उसके बाद में अगर मैं आपको बताना चाहूँ कि यहाँ से और एक वेव चलेगी, एग्जैक्ट वो कैसी रहेंगी वो हम ट्राई करेंगे कि यहाँ से अगर ये थर्ड वेव ऐसी होती है, फिर फोर्थ और फिर फिफ्थ, तो ऐसा कुछ इसका स्ट्रक्चर होने वाला है आने वाले वक्त में। तो आ, हमें जो है इतना कुछ अभी डरना घबराना नहीं है। तो ये जो करेक्शन है, ये जो मूवमेंट है पूरा का पूरा आ, हो सकता है कि आ, एक कोई छोटी टाइम फ्रेम की करेक्शन हो और उसको हम छोटी टाइम फ्रेम में धीरे धीरे जैसे ही जाएंगे वैसे वैसे उसको समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, मंथली टाइम फ्रेम के हिसाब से अगर इसका करेक्शन या इसका टाइम फ्रेम घूम रहा है तो उसके लिए हमें two to four trend line डालना है। यहाँ से दो नंबर होता है और उसको मैं आगे एक्सटेंड करना चाहूँ तो ये फोर नंबर, और ये जब ये लाइन तोड़ेगा तब होगा मंथली टाइम फ्रेम, तो जो कि वो कुछ मायने नहीं रखता है अभी के लिए, तो इसको हम छोड़ देते हैं मंथली टाइम फ्रेम को एनालाइज करना। उसके बाद में हम आते हैं वीकली टाइम फ्रेम में। थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग होगा, बट ये जो है आपको आने वाले वक्त में कभी भी अगर आपको किसी भी चार्ट को देखना है डीपली तो ये आप उसको देख सकते हैं, ठीक है, इसको अच्छे से समझ सकते हैं। तो यहाँ पर भी हम देखें ये दो नंबर और ये चार नंबर को कनेक्ट करती है एक ट्रेंड लाइन में डालूं तो यहाँ पर अप्रॉक्स अप्रॉक्स जो है सत्रह चार सौ सत्रह पाँच सौ, ये लेवल जो है बहुत ही ज़्यादा डेंजर है। सत्रह चार सौ के नीचे अगर Nifty गया तो समझ लीजिए वो वीकली टाइम फ्रेम की करेक्शन करेगा और यहाँ वीकली टाइम फ्रेम में जो है उसने डबल टॉप लगाया, ये साबित हो जाएगा और ये डबल टॉप जो है ये नेकलाइन को उसकी तोड़ेगा जो पंद्रह हज़ार के आसपास की बैठती है, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़्यादा बुरी वर्स्ट कंडीशन हो गई, हम इसको मानेंगे। और वो जो है फिर यहाँ पर चौदह छः सौ से चौदह आठ सौ के जोन को जो है रिटेस्ट करेगा। ये ख़राब से ख़राब मान लीजिए कुछ भी ख़राब हो गया मैक्सिमम, तो उसके लिए मैंने आपको ये प्रिपेयर कर दिया Nifty के अंदर। कुछ नहीं करना है, दो से चार की ट्रेंड लाइन डालनी है, ठीक है। तो सत्रह चार सौ सत्रह पाँच सौ का जो जोन है वो फुल्ली बियरिश हो गया, वो हम मान लेंगे कि वहाँ से जो है मान लीजिए कोविड भी आ जाएगा, सब कुछ हो जाएगा, जितना बुरा हो सकता था उतना बुरा अगर हो गया तो उस लेवल की बात है, ठीक है। उसके बाद में हम इसको daily time frame, daily time frame का करेक्शन जैसे कि आप और मैं जानते हैं ये होता रहता है। डेली टाइम फ्रेम की साइकिल जो है एक साल दो साल में हर हर बार घूमती रहती है और वो जो है अपने हिसाब से चलती रहती है। तो इसके लिए कुछ ऐसा इतना कुछ डरना घबराना नहीं है, ये एक अपॉर्चुनिटी है for investment, for fresh buying, जो अच्छे अच्छे स्टॉक होंगे। और जिस तरह से कल हमने देखा कि स्मॉल कैप में गिरावट आई है, ठीक है, मैं अब ये जो है इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि ये जो है करेक्शन थोड़ी गहराने वाली है और स्मॉल कैप में आप अपना स्टॉप लॉस जो है स्ट्रिक्ट रखिएगा। खास तो मैं एसी के बारे में बात करता था दोस्तों, आप एसी का भाव जाकर देखिए आज भी, ठीक है, कल आठ से नौ परसेंट टूटा है, तो उसकी जगह पे आपके पास अगर एच डी एफ सी होता, अगर विप्रो होता, तो वो जो स्टॉक है, अगर ल्यूपिन होता, ए बी कैपिटल होता, तो आपको इतना ज़्यादा लॉस नहीं आता।
ठीक है, तो वो चीज़ इसीलिए मैं आपको ऐसे स्टॉक रिकमेंड कर रहा था कि आने वाले जो खराब मौसम में भी वो जो है आपको झेल पाए, आप उस मौसम को काट पाए और जैसे तैसे करके अपना पोर्टफोलियो जो है सर्वाइव कर पाए। क्योंकि अभी के वक्त में जब भी मार्केट करेक्ट होगा तो आपको पैसा कमाने का नहीं सोचना है, सबसे पहले सर्वाइव का सोचना है कि आप कैसे इस मार्केट में से सर्वाइव करके बाहर निकल पाए दोस्तों। तो यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी अगर इसको गिने तो इसका साइकिल जो है यहाँ पर ऑलरेडी ए वेव ऐसा प्रिडिक्ट कर रहा है कि ए वेव जनरेट हुआ है, तो एक बाउंस बैक एक्सपेक्टेड है अट्ठारह चार सौ के आसपास का, ठीक है। वो अट्ठारह एक सौ पंद्रह से लेकर अट्ठारह चार सौ के बीच में हो सकता है। उसके बाद में फिर एक डाउनफॉल आएगा जो हो सकता है कि आ, उसका जोन में बताऊँ तो सत्रह आठ सौ से सत्रह पाँच सौ के बीच में होगा, ठीक है। तो ये हो गया सत्रह आठ सौ से सत्रह पाँच सौ के बीच का डाउनफॉल एक अभी भी अपना है। ये एक शॉर्ट कवरिंग बोलो या रिकवरी बोलो, ये आने वाला है और ये हमको आ, हो सकता है नेक्स्ट वीक में देखने को मिल जाए या तो फिर जनवरी तक जो है एक्सटेंड हो जाए। अपना छोटी टाइम फ्रेम का ट्रेंड रिवर्सल कहाँ पर हुआ था वो मैं आपको बता दूं। तो यहाँ से मैं छोटी टाइम फ्रेम के लिए यहाँ, यहाँ से ये अगर मैं डालूं, ठीक है, तो यहाँ पर जो है ये 600 से 700 का जोन जो था उसको 600 का जोन को काटना है, बट वो भी मुझे अभी होता हुआ नहीं दिख रहा है, ठीक है। ये भी इतना आसान तो नहीं है अभी भी। तो यहाँ से बी वेव जनरेट होगा डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से, और मैं आपको एक बार डेट बताना चाहूँ तो 23 जनवरी तक जो है मार्केट हो सकता है एक रिकवरी दिखाए। तो ये हो गया पूरा monthly view. One hour time frame में मैं आपको बताऊं तो वन आवर टाइम फ्रेम में उसने जो है अपना ए बी सी तीनों वेव कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पर आप देखें ये ए बी और ये सी तीनों का तीनों जो है कंप्लीट कर चुका है, और सी वेव उसका वहीं पे ख़त्म हो रहा है जहां पर अपना जो वो trend line two two four number वाला ट्रेंड लाइन आ रहा है। तो सी वेव यहीं कहीं पे ख़त्म हो रहा है। हो सकता है मार्केट खुल के सौ एक पॉइंट और गिरे, बट उसके बाद एक एकदम शार्प रिकवरी आने की संभावना है, और वो रिकवरी जो है हो सकता है कि पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम के हिसाब से एक बार हम देख लें इसको। ये सारी टाइम फ्रेम है दोस्तों, कुछ ना कुछ वजह से कुछ ना कुछ रीजन से मैंने रखा हुआ है और वो जो है इम्पैक्ट करता है और उसी हिसाब से हमको मूवमेंट आता हुआ भी दिखता है। तो दोस्तों देखिए मार्केट है पूरा का पूरा हम देख पा रहे हैं ओवरसोल्ड जोन में चला गया है। अभी हो सकता है कि मार्केट जो है एक बार यहाँ से रिकवरी दिखाना चालू करे और मैं बोलूँ आपको अट्ठारह दो सौ से अट्ठारह तीन सौ के जोन जो है उसको एक बार रिटेस्ट करेगा ये आने वाले वीक में। और उसके बाद में फिर हम इसको देखेंगे कि आगे फर्दर क्या चार्ट पे स्ट्रक्चर डेवलप होता है। तो यही था Nifty के अंदर एक बाउंस बैक होने हो सकता है आने वाले वीक में हमको देखने को मिले। अगर ये सोमवार मंगलवार को हो जाता है तो बहुत अच्छा है और उसको निकलना चाहिए जिस हिसाब से अभी पूरा का पूरा चार्ट स्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है। उसके साथ ही साथ अभी हम जो है दूसरा थोड़ा सा स्टॉक स्पेसिफिक मूवमेंट देख लेते हैं। तो स्टॉक स्पेसिफिक मूवमेंट में हम जो है एच डी एफ सी से स्टार्ट करेंगे। तो एच डी एफ सी में देखिए दोस्तों, ये वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट है। तो यहाँ पर उसका फोर्थ लेग नीचे बनना स्टार्ट हुआ है। मे भी हम मान सकते हैं इसको, क्योंकि यहाँ पर जो उसने छोटा सा एक कंसोलिडेशन किया है, आ, मैं आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूँगा। यहाँ पर जो छोटा सा कंसोलिडेशन किया है तो I hope यहाँ पर ये फोर्थ लेग अपना कंप्लीट कर ले, आ, जो रहता है पच्चीस सौ सैंतीस के आसपास, छत्तीस सैंतीस। तो यहाँ से मैं चाहूँगा कि एच डी एफ सी जो है थोड़ा सा नीचे आ जाए, अपना करेक्शन कंप्लीट कर ले, क्योंकि ये जो है ऊपर कर जाएगा तो फिर यहाँ अट्ठाईस सौ, अट्ठाईस सौ पचास के जोन से वापस हमको जो है ये तकलीफ देना या वापस ये थोड़ा सा बियरिशनेस दिखाना चालू करेगा, तो ये थोड़ा ख़राब रहेगा हमारे लिए। तो मैं चाहूँगा इसको कि ये जो है यहाँ पर ये करेक्शन अपना कंप्लीट कर ले और उसको एक अच्छा सा मौका भी है, तो मार्केट जो है सपोर्ट भी कर रहा है Nifty BankNifty. तो यहाँ पर उसका करेक्शन अगर कंप्लीट हो गया तो अपने लिए बहुत ही अच्छी बात होगी एच डी एफ सी में। तो यहाँ से गिरना अस्सी नब्बे रुपये है इसको आ जाता है, तो एक बेस्ट बाइंग अपॉर्चुनिटी मैं इसको मानूंगा। क्यों, मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पर एक नंबर का वेव था, उसका जो है यहाँ पर 61 का गोल्डन रेशियो उसने रिट्रेस किया था। तो एक नंबर की वेव अगर 61 रिट्रेस की है तो बहुत ज़्यादा संभावनाएं हैं कि यहाँ पर जो दो नंबर की वेव है वो 61.8 रिट्रेस हुई है, तो यहाँ पर तीन नंबर की वेव है, उसके बाद में चार नंबर की वेव है वो यहाँ पर ख़त्म हो जाए, ये जो थर्टी एट के आसपास का जो जोन निकलता है वहाँ पर ख़त्म हो जाए। ये ज़्यादातर मामलों में हमको यही देखा गया है। तो यहाँ पर एच डी एफ सी में कुछ होना नहीं है, ये साइडवेज होना है। साइडवेज से नब्बे रुपये तक की गिरावट है इसमें, तो इसमें कुछ इतना आ, कुछ भी टेंशन लेना नहीं है। अगर आपको मैं बोलूँ कि आपको डिफेंसिव खेलना है और आने वाले मूवमेंट का सबसे पहले फ़ायदा उठाना है तो एच डी एफ सी में आप जो है इन्वेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद में विप्रो, विप्रो में देखिए बहुत ज़्यादा धुलाई हुई है, बहुत अच्छी पिटाई हुई है विप्रो में। तो इसको हम थोड़ा सा आ, तो दोस्तों विप्रो जो है इसमें कुछ होना नहीं है। यहाँ पर मैं आपको क्लियरली दिखा, बता दूं कि ये जो है 372 के आसपास एक डबल बॉटम बनाएगा और यहाँ से इसका जो है ऊपर की साइड का मूवमेंट जो है चालू हो जाएगा। तो यहाँ पर ये ऐसा कंसोलिडेशन एक डब्ल्यू टाइप बनाएगा और वो जो है छोटी टाइम फ्रेम में जो है एक डबल बॉटम बनेगा और वीकली टाइम फ्रेम में भी डबल बॉटम बनेगा और उसके बाद में उसका जो है ऊपर की साइड का मूवमेंट हमको अच्छा आता हुआ दिखेगा विप्रो में। उसके बाद में हम जो है BankNifty का चार्ट देख लेते हैं। BankNifty जो है यहाँ पर मैं बताऊँ, यहाँ पर उसने ए वेव अपना जो है कंस्ट्रक्ट कर रहा है, ए वेव बना रहा है। तो अभी BankNifty है वो ओवरसोल्ड जोन में चला गया है टोटली। तो उसको जो है एक जो है फास्ट मूवमेंट आएगी BankNifty के अंदर और ये यहाँ पर जो ये वेव डेवलप हुई है इसको जो है ये अलग-अलग जोन में रिट्रेस करेगी। तो यहाँ पर 38% हो गया, इसको 0.5 और 618 यानी 43,159 तक ये जा सकता है। उसके बाद में दूसरा एक लेवल है 42,841 और 42,523। तो ये तीन जोन है, इसको Nifty जो BankNifty जो है रिटेस्ट करेगी। तो दोस्तों Nifty और BankNifty अभी जो है एक ही तरह का चार्ट डेवलप कर रहे हैं, तो दोनों में एक पॉसिबिलिटी है ऊपर की साइड बाउंस बैक आने की और वो मे भी जो है हमें आने वाले वीक में होता हुआ दिखेगा। तो ये दोस्तों था मेरा वीकली सीरीज का Nifty और BankNifty के स्पेसिफिक वीडियो। मैं ट्राई करूंगा स्टॉक स्पेसिफिक वीडियो और एक डाल दूं, या तो मैं इंडिविजुअल स्टॉक स्पेसिफिक वीडियो जो अपनी एज पर प्लेलिस्ट बनाई है उसके हिसाब से अंदर अपडेट करता रहूँगा। Thank you for watching video दोस्तों, थैंक यू वेरी मच.